नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ snacks recipe, जिसे हमने गाजर के छिलके से बनाया है। आप इस रेसिपी को देखने के बाद कभी भी गाजर के छिलके को नहीं फेंकेंगे। तो आप मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने पिछले वीडियो में gajar ka halwa बनाया था और उसके छिलके हमने रख लिए थे। इसे हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। वैसे तो गाजर को छिलने से पहले भी हमने वॉश किया था, लेकिन छिलके को हमने वापस फिर से वॉश कर लिया और इसे ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ हमने इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट तैयार कर लिया है और इसमें ऐड करेंगे आधा कप मैदा और इसके साथ ऐड करेंगे वन टेबल स्पून सूजी। आप सूजी की जगह पे चावल का आटा भी इसमें मिक्स कर सकते हैं। और हाँ, यहाँ पर हमने एक चौथाई कप बूरा ऐड किया है। आप उसकी जगह पर पीसी हुई चीनी भी ऐड कर सकते हैं। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इस रेसिपी को अगर किसी के सामने सर्व भी करेंगे तो कोई भी पहचान नहीं पाएगा कि आपने इसे गाजर के छिलके से बनाया है। तो यहाँ पर इसे हमने मिक्स कर लिया और इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। इसका बैटर हमें थिक रखना है, बहुत ज़्यादा हम पतला नहीं करेंगे, तो इसलिए आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसे मिक्स करें। अगर बैटर हमारा पतला हो जाएगा तो स्नैक्स अच्छे से नहीं बन पाएगा। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, इसी तरीके का हमें बैटर रेडी करना है। और इसे अब ढक करके आधे घंटे के लिए रेस्ट में रखें, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। आधे घंटे के बाद यहाँ पर हम बैटर को चेक कर लेते हैं। इसे इस तरीके से आप चेक कर लें तो सूजी फूलने से बैटर थोड़ा सा और थिक हो गया, तो थोड़ा सा पानी हम और ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। कुछ बच्चों को गाजर खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है, ना वो हलवा खाना पसंद करते हैं। तो आप इस तरीके से गाजर को भी ग्राइंड करके इस रेसिपी को बना सकते हैं और ये रेसिपी बच्चों को काफ़ी पसंद आती है। तो यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया और अब इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप नारियल का पाउडर और साथ में ऐड करेंगे थोड़ी सी कूटी हुई इलायची। इससे स्नैक्स में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो आप नारियल पाउडर की जगह पर सूखे नारियल को ग्रेट करके भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर हमने इन सभी चीज़ों को बैटर में अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो हमारा बैटर स्नैक्स बनाने के लिए रेडी है। तो चलिए स्नैक्स बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे फ्राई करने के लिए पहले से तेल गर्म होने के लिए रख दिया था और स्पून की सहायता से आप इसमें थोड़ा-थोड़ा बैटर ऐड करते जाएं।
इस तरीके से छोटे-छोटे स्नैक्स बना करके हम रेडी कर लेंगे। इसे बनाने के लिए यहाँ पर हमने लोहे की कढ़ाई का यूज़ किया और थोड़ी चौड़ी कढ़ाई ली है, जिससे कि हमारा स्नैक्स जल्दी से बन जाए। आप चाहें तो छोटे वाले कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई में एक बार में जितना आ सकेगा उतना बैटर हमने डाल दिया है और जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएगा तो इसे हम पलट देंगे और दूसरे साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। इसी तरीके से तो, दोनों साइड से पलट करके हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। यहाँ पर हमने सारे स्नैक्स को पलट दिया और ये दूसरे साइड से भी फ्राई हो चुका है। तो एक बार इसे और हम पलट करके वापस उस साइड से फ्राई कर लेंगे, जिससे कि और अच्छे से ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही healthy snacks भी है। आप इस तरीके से स्नैक्स बना करके बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं और आ, किसी मेहमान के आने पे भी सर्व कर सकते हैं। तो ये बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि इसे आपने गाजर के छिलके से बनाया है। तो यहाँ पर हमारा स्नैक्स फ्राई हो चुका है, तो इसे हम निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इसमें हमने कोई भी फूड कलर यूज़ नहीं किया है, फिर भी इसका कलर बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर हमने सारे स्नैक्स को निकाल लिए हैं और इसी तरीके से बाकी के स्नैक्स को भी फ्राई कर लेंगे। यहाँ पर हमने दूसरा बैच इस तरीके से डाल दिया है। आप इस छोटे वाले स्पून की सहायता से भी इसमें डाल सकते हैं, या अगर आपको पसंद है कि हम थोड़े बड़े स्नैक्स बनाएं तो आप थोड़े बड़े-बड़े भी बना सकते हैं। तो यहाँ हमारा दूसरा बैच भी फ्राई हो चुका है। तो इसी तरीके से हम सारे स्नैक्स को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। यहाँ पर हमने सारे स्नैक्स फ्राई कर लिए हैं और ये जितना देखने में अच्छा लग रहा है उतना ही खाने में भी टेस्टी है और टेस्टी होने के साथ साथ ये हेल्दी भी है। तो मैं आपको ये तोड़ करके दिखा रही हूँ, ये कितना सॉफ्ट बना है, ऊपर से क्रंची और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। तो इसे ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।